टमाटर ले जाओ, टमाटर, भिंडी, मिर्चा, आलू, टमाटर, बैगन, गोभी, लौकी, कद्दू ले जाओ, मेरी दुकान में हर चीज़ है। आज मैं सबको उल्लू बनाऊंगा। ऑफिस में तो इतनी प्रॉफिट नहीं है साला, हर महीने सैलरी मिलती है। वह महीने के आते आते एंड टाइम में सारे पैसे ख़त्म हो जाते हैं। जब तक कि टमाटर का बढ़िया भाव चल रहा है तो टमाटर से कम से कम दो चार लाख रुपए कमा लेता हूँ, ये सही रहेगा। दो सौ रुपये किलो बेचूंगा टमाटर, इनकम अच्छी होगी। दो सौ रुपये किलो टमाटर ले जाओ, फटाफट आओ, फटाफट ले जाओ। ऐसे तो कोई आएगा नहीं, टमाटर का भाव सबको पता है। रुको कोई जुगाड़ बनाता हूँ। सोना ले जाओ, सोना, गोल्ड ले जाओ, गोल्ड ले जाओ, गोल्ड, चांदी ले जाओ, हीरा जवाहर ले जाओ, दो सौ रुपया किलो, ढाई सौ रुपया किलो, जल्दी जल्दी आओ, बहुत सस्ता चल रहा है इस टाइम पे। अगर थोड़ा सा लेट हुए तो हाथ धोते रह जाओगे, मौका अच्छा है, जल्दी जल्दी आओ, चौका मारो मौका में, जल्दी आओ।
क्या बात कर रहे हो भैया, सोना चांदी दो ढाई सौ रुपए किलो? अरे कितना है बताना जरा, हम तो सारा खरीद लेंगे। इतना महंगा सोना होने के बाद एकदम से दो ढाई सौ रुपए किलो में आ गया।
ये रखा है सोना भाई साहब, दिख नहीं रहा है क्या? अरे ले जाओ, बढ़िया स्वाद बनाओ, काटो फाटो, छक मारो, सब्जी में डालो, हम्म, आनंद लो जिंदगी का। अब ऐसा सोना कहाँ मिलेगा आपको? बताइए फिर जल्दी से, कितना दे दूँ? दो किलो, पाँच किलो, दस किलो, कितना दे दूँ बताइए जल्दी। आप तो बड़े आदमी नज़र आ रहे हैं और बिना स्वाद की सब्जी अच्छी नहीं लगती ना। आप लोग तो सलाद बना के भी खाते होंगे ना, बिना सलाद वलाद के कहाँ चलता होगा आप लोगों का।
अरे भाई साहब माफ करो, कहाँ लूटने को बैठे हो? एक सौ साठ रुपए किलो टमाटर है, आपने तो हद ही कर दी, ढाई सौ रुपए किलो पहुंचा दिया। और सोना चांदी का नाम ले लेकर टमाटर बेच रहे हो। इतने बड़े आदमी नहीं भैया, माफ करना, तुम तो यहाँ गरीबों के गले काट रहे हो। मैं तो ये छला मेरे बस की नहीं है भाई, मैं इतना बड़ा आदमी नहीं हूँ, नमक रोटी वाला आदमी कहाँ मुझे चना के झाड़ पे चढ़ाए दे रहे हो।
ओ भैया, ओ, ओ, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, सुनो तो, सुनो तो, कहाँ जा रहे हो? अरे यार बोनी तो कराई जाओ, बोनी खराब करा दी यार। अरे सुनो तो भैया, नौकरी वोकरी छोड़ के टमाटर बेचने बैठे हैं, सुनिए तो, अरे लिए जाइए।
अरे राधे राधे भैया, माफ करना, हमारे बस की नहीं है।
आ, तेरी की साला सब काम खराब हो गया। मार कूट के एक ग्राहक आया, वो भी चला गया। अब करूँ तो क्या करूँ, इतना पैसा सब्जी में बर्बाद कर दिया है, कोई आता ही नहीं खरीदने।
पता नहीं मनोहर जी कहाँ रह गए, अभी तक ऑफिस से आए नहीं। इतना लेट तो कभी होते नहीं है। पता नहीं क्या हुआ, मुझे लगता है बरसात अरसात हो रही होगी इसलिए लेट हो गए हैं। बताओ घर में एक भी सब्जी नहीं है, सब्जी लानी है और बोल भी नहीं पाई कि सब्जी लेते आना, फोन है तो लग नहीं रहा है, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मुझे बनाना है खाना, अगर खाना थोड़ा सा भी लेट हो जाता है तो पता है कहीं कीड़े गिरते हैं, कहीं मक्खी गिरती है। एक तो ऐसी बरसात में ना अगर जरा देर खाना को हो जाए ना तो फिर देखो कहीं पखनी, कहीं मक्खी, कहीं कुछ, कहीं चूंदर, कहीं छिपकली जान खा लेती है। इसलिए ना मैं जल्दी खाना बना लेती हूँ। और आज तो कोई सब्जी भी नहीं है, क्या बनाऊँ। शाम की टाइम दाल अच्छी नहीं लगती है, मेरे तो गर्दन में जलन होने लगती है, तो मैं कभी भी बनाती नहीं शाम को दाल वाल। और कितना भी दाल बना लो बिना सब्जी के अच्छा भी तो नहीं लगता है।
कुछ ना कुछ तो सब्ज़ी चाहिए। अगर दाल के साथ में सोचूं चटनी बना लूँ तो चटनी के लिए टमाटर, धनिया, मिर्चा कुछ भी तो होना चाहिए। ये सोच लूँ कि आज तो घर में कुछ है ही नहीं है। वो इतना बोल दिया था कि शाम को जल्दी आ जाना, लेकिन ये सुनते कहाँ है? अपनी मनमानी करते हैं, अब बताओ। अब चलो मैं ही चल के ले आती हूँ सब्ज़ी, लानी तो पड़ेगी ही। वो पता नहीं कब तक आएँगे। इससे अच्छा चलो मैं ही चल के ले आती हूँ, बिना देरी किए हुआ। जब तक वो आएँगे आएँगे तब तक तो मेरा खाना बन जाएगा। अगर उनके इंतज़ार में बैठूँगी तब तो हो गया सब राधे राधे। इससे अच्छा चलो मैं ही जाती हूँ बाज़ार और लेके आती हूँ सब्ज़ी। तो चलो फिर चलते हैं बाज़ार, सब्ज़ी ले आए, फिर खाना बनाए।
अरे ले जाओ सब्जी, कोई तो आओ। देखो तो साला इतनी सारी सब्जी मैंने भी खरीद के रख ली, यहाँ तो कोई मक्खी तक नहीं आ रही बैठने। क्या होगा मेरा?
हेलो भैया, कैसे दे रहे सब्ज़ी? आप यहाँ बैठे हो, यहाँ क्या कर रहे हो?
अरे वो कुछ नहीं, मेरा दोस्त थोड़ा काम से गया था तो बोला कि बैठो यार अभी आता हूँ, तो बस इसलिए आके बैठ गया था। तुम क्या कर रही हो इधर?
अच्छा, तो इधर बैठने का टाइम है, घर आने का टाइम नहीं है, है ना? मैं उधर घर में बैठी हूँ कि अभी आ रहे हो अभी आ रहे हो, तो सब्जी मंगानी है, बाजार जाना है, तो यहाँ सब्जी की दुकान में बैठ के सब्जी बेच रहे हो, अपना काम दिखाई नहीं देता है, हैं? कि मैं कब से इंतजार कर रही हूँ घर में बैठ के, वो कौन नजर आता होगा?
अरे पगली, इतना गुस्सा करके रुलाएगी क्या? थम जा थम जा, गुस्सा मत कर, पहले गुस्सा शांत कर फिर बताता हूँ।
क्या बताते हो, हैं? मुझे ना और गुस्सा मत दिलाओ, सीधी तरह घर चलो और सब्जी ले लो, वो आता रहेगा आपका दोस्त जब आएगा।
अरे जाने मन, किसका दोस्त कौन, तुम जानती हो मेरे पास इतना टाइम है क्या, है कि मैं दोस्तों की दुकान देखूँगा, ये करूँगा वो करूँगा। तुम्हें पता है ये दुकान अपनी है। अरे मैंने सोचा जब तक सब्जी का भाव साथ में आसमान में है, जब तक जमीन पे नहीं आ जाता तब तक मैं सब्जी का काम करता हूँ। हम्म, अभी नौकरी वोकरी मैंने बंद कर दी है, सब्जी बेचूँगा मैं। देख रही हो टमाटर कितना महँगा है, तब तक तो मैं दस बारह लाख रुपए कमा लूँगा जब तक जमीन पे आएगी आएगी आसमान से। वो आसमान को तो मामूली समझ रही हो, इतनी ऊंचाई पे है।
आ, सच में सब्जी की दुकान खोली है? झूठ तो नहीं बोल रहे हो, सच बताओ।
अरे हाँ हाँ सच बोल रहा हूँ।
अरे बाप रे, अब तो मेरी चांदी चांदी है। मैं तो कब से सोच के बैठी थी कि इनसे बोलूं बोलूं बोलूं, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ रही थी। देखो तो मेरे मुँह की बात छीन ली मेरे मनोहर जी ने, सोने में सुहागा हो गया। अब तो मैं करोड़पति बन जाऊँगी। अब मेरी पढ़ाई करने से कोई नहीं रोक सकता है। वाह, thank God भगवान। हे कान्हा जी, हे ठाकुर जी, आपका बार बार शुक्रिया अदा कर रही हूँ। देखो तो मेरी सब्जी की दुकान खुल गई, वो भी टमाटर की। <laughs> अब मुझसे बड़ा आदमी कोई है? अच्छा, मेरे टमाटर की दुकान खुल गई, बल्ले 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 बल्ले, क्या बात है रे। मैं अब अमीर बन गई, अब मैं कहाँ घूम रही हूँ, कहाँ घूम रही हूँ, पता नहीं चल रहा है। अब मेरे पैर ज़मीन में नहीं रुकेंगे सर, मेरे पैर भी टमाटर के बराबर आसमान में चलेंगे। जब तक टमाटर आसमान में, सुनता बहू आपकी आसमान में उड़ रही है, पंख लग गए। धिन चिक धिन चिक धिन चिक धिन चिक धिन चिक धिन चिक।
ओए ओए, ये क्या कर रही हो? ज्यादा नाचने की जरूरत नहीं है, नजर मत लगा देना मेरी दुकान में, ठीक है? इसीलिए मैं तुमको कुछ नहीं बताता हूँ। यहाँ मोरनी मत बनो, ठीक है? घर में जाके मोरनी बनो, दुकान में मोरनी बनने की जरूरत नहीं है, समझी ना?
अरे जी आपको क्या पता मुझे कितनी खुशी है। सामन आया बादल छाए, ये खुशी हम किसको बताएँ। वाह अरे मेरी जिंदगी, मुझे लग रहा है मैं पैसों पे सो रही हूँ। वाह कितना सुकून मिल रहा है मेरी जिंदगी को। वाह। <laughs>
सुनता तुम नहीं मानोगी ना, सारी सब्जियां खराब कर दोगी। अरे उठो यार, ऐसे कोई देख लेगा तो एक सब्जी नहीं खरीदेगा। सुबह से मेरी बोनी नहीं हुई है, तुम और मेरा दिमाग खराब किए दे रही हो, हैं? लेटने की जगह है, सब्जियां खराब हो जाएंगी, बदतमीजी मत करो यार।
अरे जी थोड़ा देर लेटा रहने दो, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं पैसों में सो रही हूँ। देखो तो मेरा बिजनेस, सब्जी की दुकान खुल गई और मुझे पता भी नहीं था। हम्म? भैया टमाटर धनिया मिर्चा दे दीजिए।
अरे आइए भाभी, आइए, ले जाइए।
ये देवरानी जी ऐसी क्यों लेटी हैं, इनको क्या हुआ है?
अरे भाभी ये हो गई ये पागल।
अरे जेठानी जी हम पागल आगल नहीं हुए हैं, आपको दिखाई नहीं दे रहा है मेरा बिजनेस खुल गया है? हाँ वो तो मुझे दिखाई दे रहा है, बिजनेस खुल गया है, तो इसमें हाथ पैर फैला के सब्जियों के ऊपर लेटने की क्या जरूरत है देवरानी जी? ऐसे भी सब्जियां खराब हो जाएंगी ना। ऊपर से तुम सब्जियों के ऊपर बैठी हो, किसी ने देख लिया तो तुम्हारी एक सब्जी नहीं बिकेगी, हैं? और बिजनेस खुल गया है तो खुशी घर में मनाओ, इस सब्जियों के ऊपर लेट के कौन खुशी मनाता है?
अब भाभी जी इसको कौन समझाए?
अरे मुझे समझाने की जरूरत नहीं, मैं सब समझती हूँ। अब आज के बाद मैं सब्जी बेचूंगी, आप नौकरी करोगे, और देखना मैं कैसे सब्जी बेचती हूँ। चौगुनी पैसों में सब्जी बेचूंगी, आप तो एक रुपए में भी ना बेच पाएंगे, मुझे पता है। ऐसे बैठे रहोगे सोकड़े। चलो आपकी दुकान आप जानो, मुझे क्या करना है। भैया लाइए दे दीजिए मुझे।
बताइए भाभी कितने कितने चाहिए?
अम्मा जी बोल रही थी कि जाओ भैया की दुकान से लेके आ जाओ धनिया मिर्चा टमाटर।
अच्छा अच्छा ठीक है, तो फिर देता हूँ, रुको।
जेठानी जी मेरी एक बात सुनिए, घर परिवार अपनी जगह, बिजनेस अपनी जगह, फ्री में लेने तो नहीं आई हो, बहुत पैसा लगा है इस दुकान में, ये सोच लेना। अगर फ्री में लेने आई हो तो वापस हो जाओ, यहाँ पे ना मिलने वाला आपको एक चवन्नी रुपए का उधार। देवरानी जी उधार की तो कोई बात ही नहीं हो रही है इधर, ठीक है? अगर आप पैसे की बात करें तो अम्मा जी ने पैसा दिया है, हमें सब पता है, आपको पता हो ना हो, अम्मा जी ने करवाई है ये दुकान, और पूछ लीजिए देवर जी से। क्यों जी जेठानी जी क्या बोल रही हैं, किसने पैसा लगाया है इस दुकान में?
अम्मा जी ने।
अच्छा तो चलो कोई बात नहीं है, फिर भी उधार नहीं मिलेगा। क्या अम्मा जी पैसे नहीं गिनाएँगी? एक एक रुपए का हिसाब लेती हैं। बोलना है उनको कि कोई उधारी नहीं मिलेगी, वो जहाँ से माल बिकेगा पैसे पहुंचा दिए जाएंगे घर। जाइए अपना काम कीजिए।
सुनता, बहुत बोलती हो तुम। भाभी तुमसे कितनी बड़ी है, ऐसी बात करनी चाहिए भला तुमको? अरे थोड़ा बहुत तो अकल रखा करो कि छोटी हो तो छोटी की तरह बोला करो ना। हम्म? कोई वो बाहर की है? बाहर का तो साला अभी तक कोई आया नहीं कि उससे थोड़ी बहुत ठग विद्या की जाती और सब्जियों के ऊपर बैठ के माल की दिखा रही हो। पदाई पुदाई मत कर देना जो सड़ जाए सब सब्जियां।
भैया आप हमें टमाटर भर दे दीजिए, धनिया मिर्च हमें मत दीजिएगा, जो कोई सब्जियों के ऊपर बैठता है वो सब्जी नहीं खाते हैं।
ठीक है भाभी, लीजिए टमाटर।
थैंक यू भैया। ओ राम जी, दो टमाटर दे दिए। ओए पचास रुपए का नुकसान कर लिया, अब मर गए। ऐसे टमाटर बांटे जाएंगे तो हो गया कल्याण। अब ऐसे दान करोगे ना तो चल गई आपकी दुकान उकान, समझ में आया? इसलिए मैं बोल रही हूँ कल से आप ऑफिस जाना, मैं बैठूंगी दुकान पे, अगर सच में पैसे कमाने हैं तो। और नहीं तो ऐसे दान देते रहोगे तो हो गया। ऐसे हरिश्चंद्र बनने की जरूरत नहीं है आपको।
हाँ हाँ ठीक है, कल से तुम बैठ जाना। खुश?
ला मुझे भी सब्जी दे दो, टमाटर दे दो, एक एक किलो टमाटर दे दो तो मैंने घर चल जाएंगे। और सब्जी बांध दो।
सुनता, सब्जी खरीदने आई हो कि घर में दुकान खोलने के लिए सब्जी लेने आई हो?
ए जी सुनिए, मैं जितना बोल रही हूँ ना उतना किया करो। सब्जी दे दो जल्दी से, मुझे घर में खाना बनाना है। और खूब दान बांटो, मुझे क्या करना है। और जब कुछ ना बचे घर में बैठ के ताली बजाना।
तुम घर जाओ, मैं जब शाम को दुकान बंद करके आऊंगा ना तो सब्जी लेता आऊंगा, समझ गए?
अच्छा जेठानी जी आई, उनको लपक लपक के टमाटर दे दिए। अब हमारे लिए बोल रहे हो कि हम शाम को सब्जी लेते आएंगे, हमको पागल वागल समझ रखा है आपने।
दुकान में लड़ाई करोगी ना तो कुछ भी नहीं बिकने वाला है। घर में कलह तो तुम मचाए रहती हो, अब दुकान में कलह मचा दी। इसलिए मैं तुमसे कोई बात नहीं बताता हूँ, अगर बता दिया है तो शांति से रहो। अभी पता है एक एक चिटकी भर चींटी भर ग्राहक नहीं आया है कि अभी एक रुपये की इनकम हुई हो, और तुम आके यहाँ पे दांती पीसो तो सब हो जाएगा।
हाँ ठीक है, तो अभी तो हम जा रहे हैं, जितनी की बिक्री हो ना सारे पैसे हमारे हाथ में देना आके, ठीक है? उधर अपनी माँ के पास मत चले जाना टपक के कि ले अम्मा जी इतने की कमाई हुई है, ले लो बांध लो।
नहीं नहीं मैडम जी, तुम अपने घर में थैला बना के रखना, अभी आ रहे हैं तो भर के दे देंगे, ठीक है? या अपने माइक में फोन करके अपनी मम्मी जी से ना तिजोरी बनवा लो, तो उसमें आके भर के रख देंगे। एकदम से जिंदगी झंड कर रखी है, कुछ भी करो कहीं सुकून नहीं है जिंदगी को।